भगवान का लाख लाख शुक्र है कि सोडी अपने घर लोटाए हैं। तारक महता के अक्टर गुरुचरण सिंग पिछले 25 दिनों से लापता थे। घर लोटे गुरुचरण से पुलिस ने पूस्ता आच की है। इस दोरान गुरुचरण ने खुला सा किया है कि आखिर वो अपना घर छोड़ कर जाने के लिए क्यूं मजबूर हुए। गुरुचरण सिंग 25 अप्रेल से लापता थे। वो दिल्ली में अपने घर से मुंबई रवाना होने के लिए निकले थे। लेकिन दिल्ली से ही उन्होंने अपना रास्ता बदल लिया और अचानक गायब हो गये। उनके बूडे पिता और घरवालों का रो रोकर बुरा हाल था। घरवालों को लग रहा था कि सोडी को किड्नैप कर लिया गया है। हालाकि अब सोडी ने सारी कहानी पुलिस को बताई है। आज तक की रिपोर्ट के मताबिक गुरुचरण ने पुलिस को बताया है कि वो धार्मिक यात्रा पर गये थे। वो दुनियादारी छोड़ कर घर से चले गये थे। इन 25 दुनों में वो कभी अमरिस्तर तो कभी लुद्याना में रुके। वो कई शेरों के गुरुद्वारे में ठेरे। उन्हें जब इस बात का एहसास हुआ कि अब उनको घर लोट जाना चाहिए तो वो वापस लोट आए। पोलिस जब गुरुचरण को लेकर जाच कर रही थी तब पता चला था कि वो आध्यात्म को लेकर जुड़ते जा रहे थे। पोलिस ने उनकी इंटरनेट हिस्ट्रि से सारी जानकारी जुटाई थी। साथ ही पुलिस को ये भी पता चला था कि उनकी शादी होने वाली थी और उने आर्थिक तंगी का भी सामना करना पड़ रहा था। पोलिस को ये भी पता चला था कि सोडी 10 क्रेडिट कार्ड का अस्तिमाल करते थे, वो एक कार्ड से दूसरे कार्ड का पैसा भरते थे। गुरुचरन के लोटने पर उनके बूडे पिता और घरवालों ने राहत की सांस ली है। वहीं तारक मैता के एक्टर्स भी गुरुचरन के लिए दूआए कर रहे थे। फैंस लगातार गुरुचरन के लिए परिशान थे। लेकिन आप सभी ने सोडी के घर लोटने पर खुशी जताई है। बिरो रिपोर्ट बॉलिवुट पे चरचा।